ओके फ्रेंड्स, तो आज की इस न्यू वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि realme के कोई सा भी स्मार्टफोन में play store से एप्लीकेशन डाउनलोड करने पर एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं हो रहा है या फिर से कुछ इस तरह का पॉपअप आ रहा है, लिखा रहता है कांट इंस्टॉल व्हाट्सएप मैनेजर या फिर से फेसबुक। इन शॉर्ट काफ़ी आसान तरीके से समझिए तो play store से कोई सा भी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं हो रहा है तो उसे फिक्स कैसे करेंगे। देखिए मेरे फ़ोन में भी सेम प्रॉब्लम आ रहा था, पर फाइनली मैंने जो है वो उसे फिक्स कर लिया है। अब कोई सा भी एप्लीकेशन इंस्टॉल या डाउनलोड करते हैं तो वो बेसिकली डाउनलोड हो जाता है। तो इसे फिक्स करने के लिए सेटिंग एप्लीकेशन ओपन कीजिएगा, नीचे की ओर स्क्रॉल कीजिएगा, ऐप्स करके एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिएगा। फर्स्ट नंबर पर ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिएगा। फिर नीचे की ओर स्क्रॉल कीजिएगा और play store एप्लीकेशन ढूंढकर उस पर क्लिक कीजिएगा। कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। एक और तरीके से आप डायरेक्टली यहाँ पर आ सकते हैं। तो play store एप्लीकेशन पे टैप करके होल्ड कीजिएगा तो एक पॉपअप आएगा, लेफ्ट साइड में एप्लीकेशन इंफॉर्मेशन का आइकन दिखेगा, इस पर क्लिक कीजिएगा तो सेम पेज पे आप आ जाओगे। मिडल में फोर्स स्टॉप का ऑप्शन दिया गया है तो इस पर क्लिक कीजिएगा। नीचे से एक पॉपअप आएगा और रेड कलर में फोर्स स्टॉप लिखा रहेगा तो इस पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद स्टोरेज यूसेज पर क्लिक करना है, फिर क्लियर कैच पे क्लिक कीजिएगा और क्लियर डाटा पर क्लिक करने पर कुछ इस तरह से नीचे से पॉपअप आएगा तो राइट साइड में डिलीट का ऑप्शन दिया गया है तो इस पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आप अपने फ़ोन को एक दफ़ा स्विच ऑफ करके ऑन कीजिएगा या फिर से रीस्टार्ट भी कर सकते हैं। फिर play store एप्लीकेशन को ओपन कीजिएगा और कोई सा भी एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिएगा तो यहाँ पे एप्लीकेशन बेसिकली काफ़ी आसान तरीके से डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। प्रॉब्लम जो है वो फिक्स हो जाएगा, जैसा कि स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो इन्हीं कुछ सिंपल स्टेप्स को फॉलो करके आप इसे फिक्स कर सकते हैं। बाकी फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।